बुदवार का दिन शेयर मार्केट के लिए बेहद खराब रहा, सेंसेक 1600 पॉइंट्स यानिके 2% से जादा गिरा तो वही निफ्टी 460 पॉइंट्स से जादा की गिरावट उसमें देखी गई सुबे सही सेंसेक्स और निफ्टी इंडेक्स गिरावट के साथ ट्रेड करते रहे, बॉम्बे स्टॉक एक्स्टेंज का 30 शेयर्स वाला सेंसेक्स 755 पॉइंट्स के गिरावट के साथ ओपन हुआ था और कुछी मिनटों में 1000 पॉइंट्स से जादा फसल गया, वही निफ्ट 42,000 पॉइंट्स हैने के 4% से जादा गिरकर 46,140 के लेवल पर बंद हुआ, इसके साथ ही ऑटो, मिड कैप इंडेक्स, फार्मा, पीएस, फानेंशल सर्वेसेज, प्राइविट बैंक, मीडिया मेटल और दूसरे सेक्टर में भी गिरावट देखने को मिली, इन फाक्ट अग 30 में से 23 शोयर्स लाल निशान पर थे, जबकि सिर्फ साथ शोयर्स ही ग्रीन जोन में बंद हुए, HDFC बैंक, टाटा, स्टील, कोटेक, महिंद्रा जैसे शोयर्स सबसे जादा गिरे, निफ्टी 460.35 पॉइंट से 2.09 परसंट तूट कर 21,571.95 के लेवल पर बंद हुआ, चल क्लोजिंग मी गिरावट के साथ हुई, तो बैंक टिंग शियर्स में गिरावट के साथ साथ अमेरिकी फेडर रिजर्व के ब्यास दरों में कटौती में देरी की आश्रंका से बाजार में गिरावट आई, इसके साथ यूएस में बॉन्ड इल्ड में तेजी आ रही है, 5.2 परसंट तेजी रही जो की उमीदों के मुताबिक नहीं है चीन का ब्लू चिप इंडेक्स शुरुवाती कारोबार में एक परसंट से भी ज्यादा गिरावट इसमें दिखा रहा था इसी तरह होंग कोंग के हैंक सेंग इंडेक्स में 2.5 परसंट की गिरावट रही जिसका असर भारतिय शेयर बाजार पर भी देखने को मिला इसके अलावा अगर हम अगले रीजन की बात करें तो मिड और स्मॉल कैप सेक्टर उचस तर पर बना हुआ है जो शेयर बाजार में घिरावट की वज़ए हो सकती है इसके अलावा जो एक बड़ा रीजन माना जा रहा है वो है HDFC बैंक हाँ आज का कल्प्रेट HDFC बैंक को माना जा सकता है क्योंकि देश के सबसे बड़े बैंक स्टॉक HDFC में 8% से जादा गिरावट देखने को मिली जिस कारण प्राइविट बैंक सेक्टर लाल निशान पर था क्योंकि सेंसेक्स और निफ्टी में इस शेयर का भ इनकम यानिके NII तकरीबन बाजार के अनुमानों के मताबिक रहा लेकिन तिमाही आधार पर फ्लैट मार्जन निवेशकों को निराश किया फ्लैट मार्जन से ये संदेश गया कि एक्स्ट्रा कैपिटल का बैंक को फायदा होता नहीं दिखाई दे रहे तो इसके जो रिज मार्केट में क्रूड ऑयल समय दूसरी चीजों की कीमते महंगी हो गई जिसका असर आयात पर हो रहा है और अगर हम अगले रीजन की बात करें तो शेयर मार्केट में गिरने के साथ ही बड़े लेविल पर प्रॉफिट भी हुआ है और ऐसे में बड़ी कंपनियों के शेयर म में गिरावट हुई है तो ये कुछ छे साथ रीजन से जिनकी वज़े से आज का स्टॉक मार्केट है वो क्रैश कर गया शेयर मार्केट में भारी गिरावट के कारण सबसे बड़े प्राइवेट बैंक HDFC बैंक 8.35% टूटकर 1549 रुपे पर शेयर के लेवल पर ये बंद हुआ इसके लावा इंडियन एनर्जी एक्स्चेंज करीब 10% टूटकर 147.85 रुपे पर शेयर पर बंद हुआ जोमेटो 4.46% टूटकर 127.60 रुपे पर शेयर लोड़ा ग्रूप 4.25% फिनोनेक्स इंडस्ट्रीज 3.82% एलंबिक फार्मा और विदान्थ फैशन में 3% की गिरावट हुई BSC MCAP के अकॉर्डिंग इन्वेस्टर्स की संपती पिछले सेशन के दौरान 374.95 लाख करोड रुपे दर्ज की गई थी बुदवार को इसमें 4.69 लाख करोड रुपे की गिरावट आई और ये 33.25 लाख करोड रुपे हो गया है HDFC Bank, ICICI Bank, Kotech Mahindra Bank, Axis Bank, SBI, Utata Steel जैसी कंपनियों के MCAP में भी बड़ी गिरावट ये रही है यानि के इन्वेस्टर्स को तक्रीबन 4.6 लाख करोड रुपीज का आज के दिन नुकसान हो गया है तो कुछ रीजन्स ये थे जुनकी वज़े से मार्केट आज मार्केट की जो क्लोजिंग है वो एक गिरावट के साथ हुई है इस वीडियो में इतना ही आपको ये ज़ानकारी कैसे लिए कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देखरें तो फेस्बुक पेश को लाइक करें यूट्यूब पर देखरें तो यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले